नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे उत्तराखंड की खबरों की। उत्तराखंड में मास्क न पहनने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन न करने सहित कोविड प्रोटोकॉल से जुड़ी शिकायतों को लेकर बीते दो सप्ताह में उत्तराखंड पुलिस ने प्रदेश भर में चवालीस हजार से ज्यादा लोगों के चालान काटे हैं। फिलहाल उत्तराखंड पुलिस एफआईआर नहीं लिख रही है, लेकिन अन्य कार्रवाई जरूर कर रही है। कोरोना संक्रमण की रफ्तार तेज होने के बाद से राज्य में पुलिस ने सार्वजनिक स्थलों पर कोरोना के नियमों का पालन न करने वालों पर सख्ती शुरू कर दी है। सबसे ज्यादा चालान इस दौरान ऊधम सिंह नगर, हरिद्वार, देहरादून में किए गए। वहीं पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार ने सभी प्रदेशवासियों से कोविड की गाइडलाइंस का पालन करने की अपील की है। पौड़ी गढ़वाल के गोहरी रेंज में मराल बीट में अचानक से जंगलों में आग लग गई। मौके पर जाकर देखा गया तो जंगल के अंदर आग पहुंच चुकी थी। बीट अधिकारी से जब बात हुई तो उन्होंने बताया कि आग जंगल में पत्थरों के गिरने से भी लग सकती है। पत्थरों के आपस में रगड़ खाने से भी सूखी पत्तियों में आग लग जाती है और कहीं-कहीं लोग आग जानबूझकर लगा भी देते हैं। विभाग के दस लोग लगातार आग बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे कि ज्यादा आग अंदर ना पहुंचे। ये इलाका पर्यटकों से भरा रहता है तो कभी-कभी उनके द्वारा भी आग लगाई जाती है। ऋषिकेश साहसिक खेलों के लिए पूरे संसार में प्रसिद्ध है। यहाँ पर नदियों में राफ्टिंग क्या, किंगबाजी, जंपिंग जैसे और बहुत साहसिक खेल का हब है। देश विदेश से यहाँ पर पूरे साल लोगों का जमावड़ा लगा रहता है। यहाँ पर आने वालों की संख्या अनगिनत होती है। पूरे साल किसी न किसी तरह के साहसिक खेलों का आनंद उठाने हजारों लोग यहाँ पहुंचते हैं। पौड़ी में वनाग्नि की विकराल रूप से इंसान तो इंसान, जानवर भी बेहाल है। जंगलों में लगी भीषण आग से किसी तरह से अपनी जान बचाकर भागा एक काकड़ का बच्चा, जो कि हिरण की ही एक प्रजाति है, किसी तरह से अपनी जान बचाकर भागकर जंगली जानवर मानवीय बस्तियों के बीच पहुंच गया, जिस पर स्थानीय लोगों की नजर दौड़ी तो खंडस्यू सेन क्षेत्र के पास से इसे पकड़कर पौड़ी के वन विभाग कार्यालय लाया गया और वन विभाग को सुरक्षित सौंपा गया। लालकुआं विधानसभा क्षेत्र की नगीना कॉलोनी की तालाब बनी सड़क का निर्माण कार्य होना शुरू हो गया है, जिसकी कॉलोनीवासी पिछले लंबे समय से मांग कर रहे थे। इधर सड़क निर्माण कार्य शुरू होने पर लोगों ने कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हरेंद्र बोरा का कॉलोनी पहुंचने पर फूल मालाओं से स्वागत कर आभार व्यक्त किया। इस दौरान लोगों ने हरेंद्र बोरा जिंदाबाद के नारे भी लगाए। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा नशे के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान के तहत पुलिस अधीक्षक नगर और क्षेत्राधिकारी नगर के पर्यवेक्षण में थाना अध्यक्ष श्यामापुर के नेतृत्व में अवैध मादक पदार्थों के विरुद्ध कार्रवाई करते हुए चेकिंग के दौरान चंडी चौकी के पास स्मैक के साथ एक महिला को गिरफ्तार किया गया, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत पंद्रह लाख रुपए बताई जा रही है। पूछताछ पर महिला ने बताया कि वो ये माल बरेली से लाकर देहरादून में बेचती है। इस संबंध में जानकारी हासिल की जा रही है।
हरिद्वार महाकुंभ के दौरान होने वाले शाही स्नान की तैयारियों को मेला पुलिस प्रशासन पुख्ता करने में जुटा है। 12, 13 और 14 को होने वाले सोमवती अमावस्या, नवसमत्तर तथा बैसाखी स्नान पर्वों को सकुशल संपन्न कराए जाने और सुदृढ़ पुलिस प्रबंधन किए जाने के उद्देश्य से स्नान पर्यायों में ड्यूटी में नियुक्त किए गए समस्त पुलिस, पीएसी, अर्धसैनिक बलों और अन्य लोगों और इकाइयों की ब्रीफिंग की जा रही है। उपनल कर्मचारियों का आंदोलन आज छियालीसवें दिन भी जारी है। इस मौके पर कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष सूर्यकांत धस्माना ने एक बार फिर कांग्रेस की ओर से उपनल कर्मचारियों के समर्थन में धरना स्थल पर पहुंचकर आंदोलन को समर्थन दिया है। वहीं कर्मचारियों को संबोधित करते हुए धस्माना ने कहा कि राज्य सरकार की ओर से उपनल कर्मचारियों को गुमराह किया जा रहा है। सरकार चाहे तो मामला सुलझ सकता है। सरकार को चाहिए कि नवंबर 2018 के उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ जो एसएलपी राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में डाली है, उसका सरकार को तत्काल वापस लेना चाहिए और कर्मचारियों से बात कर तुरंत कर्मचारियों की मांगों को पूरा करना चाहिए। धारचूला के अंतर्राष्ट्रीय झूला पुल पर नेपाल से भारत आ रही युवती की चेकिंग के दौरान लाई जा रही अवैध चरस को भारत की सशस्त्र सीमा बल के द्वारा नेपाल की दुमलिंग निवासी 25 वर्षीय युवती से 1 किलो 440 ग्राम चरस पकड़ी गई है। युवती के द्वारा चरस को शरीर पर लपेट कर लाया गया था। जांच के दौरान महिला सिपाही ने उस चरस को पकड़ा। उस चरस की बरामदगी के बाद कागजी कार्रवाई कर युवती और चरस को धारचूला पुलिस को सुपुर्द किया गया है। धारचूला पुलिस के द्वारा उक्त युवती के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। बद्रीनाथ धाम के पास वसुधारा में भारी बर्फबारी हो रही है। बर्फ ऐसी कि जो थमने का नाम नहीं ले रही। इस बर्फबारी के चलते आईटीबीपी के हिमवीरों को 21 दिन का बर्फ में पर्वतारोहण का कोर्स को 7 दिन में ही करना भारी पड़ रहा है। बर्फबारी के चलते उन्हें वहां जो उनका परीक्षण चल रहा था वो छोड़ना पड़ा और वापस लौटना पड़ा। इस साल अप्रैल माह में भी बद्रीनाथ वसुधारा में भारी बर्फबारी जारी है। आईटीबीपी के हिमवीर भारी बर्फ में हिमालय चुनौतियों से लड़ने के गुर सीख रहे हैं। ये जवान शून्य से नीचे के तापमान में भी भारी पसीना बहा रहे हैं। उत्तराखंड में कोरोना संक्रमण को लेकर सरकार द्वारा अपनाए जा रहे सख्त कदम उठाए जाने पर उत्तराखंड का पर्यटन पूरी तरह से प्रभावित हो गया है, जिसको लेकर मसूरी में Uttarakhand hotel restaurant association, Uttarakhand taxi maxi महासंघ और Mussoorie traders and welfare association के पदाधिकारी द्वारा संयुक्त प्रेस वार्ता की गई। रुड़की की गंगनहर कोतवाली पुलिस द्वारा अवैध नशे के विरुद्ध चलाए गए अभियान के दौरान दो युवकों को लाखों रुपए की स्मैक के साथ गिरफ्तार किया गया। आपको बता दें कि गंगनहर कोतवाली प्रभारी निरीक्षक मनोज मेनवाल ने बताया कि जिले के उच्च पुलिस अधिकारियों के आदेश पर चलाए जा रहे अवैध नशे की रोकथाम अभियान के अंतर्गत पुलिस ने दो युवकों को मतलबपुर के पास से गिरफ्तार किया। पकड़े गए दोनों युवकों के पास से पुलिस ने अट्ठावन ग्राम से ज्यादा स्मैक बरामद की है। उत्तराखंड की खबरों में इतना ही। आप बने रहिए Newz World India के साथ।